पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भकत्य प्रयच्छति तदहम भकत्य उपहृतम अश्नामि प्रयत आत्मनः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के नौवें अध्याय का छब्बीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, अर्थात पत्ते, पुष्प, फल, जल, यो मे भकत्या प्रयच्छति, अर्थात जो मुझे भक्ति करके अर्पण करता है, तदहम भकत्य उपहृतम, अर्थात उस प्रदान की हुई भक्ति को मैं अश्नामी प्रयत्न आत्मनः, अर्थात भोगता हूँ धर्मनिष्ठ की। तो श्री कृष्ण यहाँ पर वर्णन कर रहे हैं कि किस प्रकार से हम परमात्मा के साथ अपना संबंध बना सकते हैं और कैसे ये जो संबंध बनाना है ये बहुत ही सरल है। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि जो कुछ भी व्यक्ति मुझे भक्ति के साथ में अर्पण करता है, भले ही वो पत्ते हों, पुष्प हो, फल हो या जल हो, तो जो कुछ भी वो मुझे भक्ति के साथ में अर्पण करता है, उस प्रदान की हुई भक्ति को मैं भोगता हूँ। तो यहाँ पर हमें जो समझना है वह ये है कि परमात्मा के लिए ये महत्वपूर्ण नहीं है कि उसको क्या अर्पण किया जा रहा है। आप उसको कोई भी ऐसी अल्पतुल्य वस्तु अर्पण कर सकते हैं, किंतु यदि आप उसको सच्ची निष्ठा के साथ में अर्पित अर्पित करते हैं तो वह उसे बड़े ही बड़े ही प्रसन्नता के साथ में स्वीकार कर लेता है। तो जो महत्वपूर्ण है ईश्वर को अर्पण करना, वह कोई वस्तु नहीं है, बल्कि वह हमारी भक्ति है या हमारा प्रेम है। तो ईश्वर जो है वह प्रेम के भूखे हैं, तो हमको उन्हें प्रेम प्रदान करना है और जब भी हम कुछ उन्हें प्रेम से प्रदान करते हैं तो वह उसको बड़ी ही प्रसन्नता के साथ में स्वीकार कर लेते हैं। तो ये जो बात है यह बहुत लोग जो कि समझ नहीं पाते, जबकि ये वास्तव में बहुत ही सरल सी बात है। आप ही सोचिए कि ये संपूर्ण सृष्टि है वह ईश्वर की ही है। तो अब उसमें यदि आप वहाँ से इस सृष्टि में से कुछ उठा के यदि ईश्वर को चढ़ा देते भी तो उससे भौतिक रूप से ईश्वर को तो कोई लाभ नहीं हुआ। तो कुछ भी देना इस प्रकार से सोचा जाए तो अर्थहीन है, ईश्वर को कुछ भी देना अर्थहीन है, क्योंकि सब कुछ तो ईश्वर का ही है। तो फिर आ, हम जो है जब इस पे केंद्रित करते हैं कि हम कोई मूल्यवान वस्तु दें या क्या कि कम मूल्यवान वस्तु दे रहे हैं, तो वह उतना महत्वपूर्ण नहीं होता। जो महत्वपूर्ण है वह वास्तव में निष्ठा है कि आपकी निष्ठा क्या है, आप कितना प्रेम करते हैं। तो हमारा और ईश्वर के बीच का जो संबंध है वह इस निष्ठा के द्वारा ही विकसित होता है। तो आप इसको बच्चों और उनके माता पिता के उदाहरण से भी समझ सकते हैं कि जो भी कुछ बच्चों का होता है वह वास्तव में तो उनके माता पिता का ही होता है। बच्चे तो केवल उनका उपयोग कर रहे होते हैं, किंतु उनकी जो प्रभुता है वह तो माता पिता के पास ही है। किंतु जब बच्चे अपने खिलौनों से या अपने किसी वस्तु से कुछ सुंदर या कुछ अपनी अपनी क्षमता के अनुसार कुछ अच्छा जब बना करके अपने माता पिता को देते हैं तो माता पिता जो होते हैं वह बहुत ही प्रसन्न होते हैं। उन्हें पता है कि ये सब कुछ उनका ही है, किंतु तब भी वह प्रसन्न होते हैं। तो वो क्यों प्रसन्न होते हैं? वो इसीलिए प्रसन्न होते हैं क्योंकि बच्चे ने अपनी निष्ठा के साथ में, अपने प्रेम से उसने अपने माता पिता के लिए कुछ बनाया, तो उस प्रेम से माता पिता जो होते हैं वह प्रसन्न होते हैं और वह उस प्रसन्नता में फिर उस बच्चे को आशीर्वाद देते हैं और वह आशीर्वाद पाके वह बच्चा जो होता है वह धन्य होता है और जीवन में एक अच्छी स्थिति को प्राप्त करता है। तो ठीक इसी प्रकार से हम भी अपने जीवन में जब प्रेम से कुछ भी ईश्वर को प्रदान करते हैं तो ईश्वर उससे प्रसन्न होते हैं और वह हमें आशीर्वाद देते हैं, जिससे कि हमारा जो जीवन होता है वह कल्याणकारी हो जाता है। तो ये जो प्रेम है यही महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पे आपको ये भी समझना चाहिए कि जो प्रेम होता है उसकी वास्तविक अभिव्यक्ति त्याग के द्वारा ही होती है। तो इसलिए हमें यही देखना होगा कि हम ईश्वर के लिए कितना त्याग करते हैं। तो अब उस स्थिति में कई बार ये होता है कि जो वस्तु का मूल्य है जो कि हम कर रहे हैं वह महत्वपूर्ण हो जाता है। तो यदि आप एक एक दरिद्र व्यक्ति हैं तो आपके पास में कुछ नहीं है, तो आपके लिए यदि आप केवल एक फूल भी चढ़ा दें तो वो भी आपके लिए एक बहुत बड़ा त्याग होगा, क्योंकि आपके पास वैसे ही कुछ नहीं है। तो आपने जो प्रयास किया, जो आपने त्याग किया ईश्वर को कुछ चढ़ाने के लिए, वह उस समय में भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो ईश्वर जो है आपके त्याग को समझेंगे तब भी और बोलेंगे ठीक है, तुमने मुझे पत्ता ही चढ़ा दिया या तुमने मुझे फूल ही चढ़ा दिया, तब भी मैं मानता हूँ कि तुम मुझसे प्रेम करते हो, क्योंकि अपनी क्षमता के अनुसार तुमने जो चढ़ाया वह उत्कृष्ट था। अब वहीं पे यदि आप एक धनी व्यक्ति हैं और आप भी बोलें कि मैं तो जल चढ़ाऊंगा या केवल पत्ता चढ़ाऊंगा, तो तब आपकी जो निष्ठा है उस पर प्रश्न उठाया जा सकता है, क्योंकि आपकी जो क्षमता है वह अधिक है। ये बिल्कुल ऐसे हुए जैसे बड़ा बच्चा हो और छोटा बच्चा हो। अब छोटे बच्चे ने अपनी क्षमता के अनुसार कुछ प्रदान किया और बड़े बच्चे ने भी यदि उस छोटे बच्चे जैसा ही प्रदान किया तो फिर माता पिता यही सोचेंगे कि अच्छा इसके साथ में कुछ कमी तो नहीं है, क्या हो गया। तो ठीक इसी प्रकार से जो धनी व्यक्ति है वह भी यदि केवल पत्ते और पुष्प ही चढ़ा रहा है और कामना ये करता है कि मुझे इसके बदले में जो है सोना या चांदी प्राप्त हो जाए, तो तब उस स्थिति में वह फिर प्रेम नहीं है, फिर वह प्रेम नहीं है, फिर वह तो लालच हो गया। तो इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि अपनी क्षमता के अनुसार आपको चढ़ाना है ताकि आप अपने प्रेम को सिद्ध कर सकें। यदि कोई धनी व्यक्ति और केवल पत्ते चढ़ा रहा है तो उस पर यही प्रश्न उठेगा कि अच्छा हो सकता है कि इसकी जो निष्ठा है वह ठीक नहीं है, और उसकी निष्ठा ठीक नहीं है वास्तव में, तभी तो वो इतना कम चढ़ा रहा है। वो किसी बात से अपने अपनी जो उसकी संपत्ति है उससे वो आसक्त है, तभी तो वो इतना कम चढ़ा रहा है। तो ये बात भी हमें ध्यान रखनी चाहिए। अब यहाँ पे आप ये भी समझिए कि इसका अर्थ ये नहीं कि आप अपनी सारी संपत्ति जो है वो मंदिर में चढ़ा दें। इस विषय पर हम अगले श्लोक में चर्चा करेंगे। तो ऐसा नहीं कि आपको अपनी सारी संपत्ति चढ़ा देनी, किंतु आपकी जो क्षमता है उसके अनुसार आपको चढ़ाना है। वास्तव में आपका जो मूल ध्यान है, जो ध्यान और आपका जो केंद्र है, जो जिस पे आपको ध्यान देना है, वो यही है कि आपकी निष्ठा सच्ची है, आपका प्रेम सच्चा है। अपने सच्चे प्रेम के साथ अपनी जो आपकी क्षमता है उसके अनुसार जितना भी आप अर्पण करते हैं ईश्वर को, वह ईश्वर जो है उसको प्रसन्नता के साथ में स्वीकार करता है, क्योंकि ईश्वर जो है वह प्रेम का भूखा है, वह वस्तुओं का भूखा नहीं है। तो हमें जो अपना ध्यान केंद्रित करना है वह प्रेम पे केंद्रित करना है, ना कि वस्तुओं पे केंद्रित करना है। और जब आप ध्यान अपना प्रेम पे केंद्रित करेंगे तो जो भी आपको चढ़ाना है, आपकी जो निष्ठा है वो अपने आप ही उचित हो जाएगी और आप उसी अनुसार आप अच्छे रूप में चढ़ाने लगेंगे। तो ये बात यहाँ पे श्री कृष्ण ने अर्जुन को समझाई। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।